कि कैसे एक लट्टू अर्थाद बल्ब आपकी फूटी किसमत को चमका सकता है। आज हम आपको बताएंगे कि आपके घर के किस कोने में, कब, कहां, कैसे लट्टू, अर्थाद बल्ब, अर्थाद ट्यूब लाइट जलाने से आपको लाब होगा। बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक है, आपके काम की चीजे हैं, जो मैं आपके पसंदिदा शो के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला आपके घर का hall जिसको बोलते हैं living room जिसको बोलते हैं उस living room में उस hall में कभी भी पश्यम दिशा में west direction में bulb नहीं जलाना चाहिए, tumult नहीं होनी चाहिए, लट्टू नहीं होना चाहिए, पश्यम दिशा को छोड़ कर आपका जो living room की बात कर रहा हूं, hall की बात कर पश्यम दिशा को छोड़ कर बाकी किसी भी दिशा के अंदर आप बल्व लगा सकते हैं, लट्टू लगा सकते हैं, hall की आपके living room की, आपके drying room की जो north wall है, उत्तर दिशा में एक tube light लगाना शुब माना जाता है, north wall पे अगर आपने tube light लगाई है, तो ऐसा करने से आपके घ भर में लड़ाई जगडे कम होंगी, खुशिया जादा रहेगी, north wall की उपर, किचन, रसोई की बात करूँ, रसोई के अंदर बल्व लगाते समय, इस बात का ध्यान रहे कि ये पूर दिशा वाली दिवार पर लगावा हो, आपके किचन की जो east wall है, वहां पर लट्टू हो होना चाहिए, बल्ब होना चाहिए, यदि आपके किचन का प्लेटफार्म, north side में, उत्तर दिशा की तरफ है, तो एक बल्ब आप वहां पे भी लगा सकते हो, लेकिन पूर दिशा वाली आपकी रसोई की जो east wall है, वहां पर मा अनपुर्णा की क्रपा प्राप्त करने के लि पूर दिशा वाली दिवार पर एक बल्ब हो, तो ऐसे घर में कभी भी अन की कमी नहीं रहती है, रसोई की बात कर ली, आपके living room की बात कर ली, अब महत्पून आपका bedroom, आपके bedroom में, जिस दिशा में आपका bed रखा है, उसके ठीक सामने वाली दिवार पर पिंक रोश्णी वाला बल्ब लगाना चाहिए, आपका bed ऐसे है, तो उसके सामने जो दिवार है, आप उठते ही जो दिवार देख रहे हैं, उस दिवार पर जो है वो पिंक रोश्णी वाला बल्ब लगाई है, इससे married couples की relations में मिठास आती है, उठते ही समझ गए आप, जो आप सामने वाल ह है, वहाँ पर, चलिए, बात करते हैं आपके bathroom की, toilets की, bathroom की, bathroom में, south wall की दिशा में, south wall की दिशा में, bulb नहीं लगाना चाहिए, south wall पे अगर कोई bulb लगा हो, लट्टू लगा हो, तो उससे negative energy flow करती है, एक बात महत्मुन चीज है, संध्या समय होने के पश्याद, आपके घर के जितने भी कमरे हैं, उसमें जितने भी bulb हैं, tube lights हैं, उन सब को आपको एक बार अवश्य जलाना चाहिए, आप चाहें तो थोड़ी देर बाद, पांच मिनट, दस मिनट बाद में आप बंद कर सकते ह लेकिन घर के आंगन, पूजा घर में शाम के वक्त कभी भी अंधेरा मत रहने दीजिए, वहाँ पर बल्ब जलते रहना चाहिए, इफ वाट बेटर लक, आप चाहते हैं मा लक्ष्मी आए, संध्या समय में हर कमरे के अंदर दीपक अर्थात, लट्टू अर्थात, लेकिन देचे हैं